ललितोपाख्यान की विषयानुक्रमणिका। वन। अगस्त्य यात्रा जनार्दन का आविर्भाव। तीर्थ यात्रा प्रसंग में महर्षि अगस्त्य का कांचीपुर पहुँचना और देवी कामाक्षी की पूजा करना, वहाँ पर उनके समक्ष भगवान विष्णु का प्रकट होना और अगस्त्य मुनि से देवी ललितेश्वरी की कथा को वर्णन करने का अनुरोध करना। टू। हिंसादि रूप कथन। तीनों लोकों के शासक होने के कारण मद में चूर इंद्र ने स्वेच्छा से विहार करने पर मध्य मार्ग में श्री शंकर द्वारा भेजे गए ऋषि दुर्वासा के लिए तुष्ट देवी से प्राप्त माला से किसी विद्याधरी द्वारा माल्यार्पण किया जाना, सामने आए हुए इंद्र के लिए दुर्वासा द्वारा इस दिव्य माला का अर्पण किया जाना और इंद्र द्वारा उस माला को अपने हाथी ऐरावत के सिर में डाल देना, ऐरावत के सिर से भूमि पर गिरना और दुर्वासा द्वारा इंद्र को शाप देना और फिर उस शाप से इंद्र का राज्य विहीन होना, तब इंद्र के, तब इंद्र का गुरु बृहस्पति से अपने दुख की कहानी कहना और फिर गुरु बृहस्पति द्वारा इंद्र को पाप के फल का परिपाक और हिंसा के स्वरूप का वर्णन करना। थ्री। स्तेय पान कथन। विश्वासघात और धन हरण के प्रसंग द्वारा कांचीपुर में रहने वाले वज्र नामक चोर के भूमि में गाड़े हुए धन के दसवें भाग को चुरा कर वीरदत्त किरात द्वारा जलाशय, देवाशय आदि का बनवाना तथा उसके मरने पर वज्राख्य चोर की मृत्यु पर्यंत वायुमार्ग में स्थित होना, तब द्विजवर्मा वीरदत्त किरात की पत्नी द्वारा रुद्र की पूजा करना, तब वज्राख्य चोर की मृत्यु होना, तब उस चोर को स्वर्ग मिलना और वीरदत्त को शिवलोक को प्राप्त करना और फिर चोरी और सुरापान आदि करने के पाप का वर्णन और उससे प्राप्त फल का वर्णन। फोर। अगस्त्य और आगमादि और उनका प्रायश्चित्त वर्णन। माता, भाभी, बहन किस के साथ समागम करने के पाप का प्रायश्चित्त वर्णन तथा अपनी पत्नी के साथ समागम विधि वर्णन तथा अभ्य अभक्ष्य तथा अभक्ष्य भक्ष्य भोजन विधान। फाइव। देवासुर अमृत मंथन। कश्यप पुत्र दनु की पुत्री से उत्पन्न पुत्र देवरूप का इंद्र द्वारा सिर काटने के पाप से तथा दुर्वासा ऋषि के शाप से इंद्र सहित सब देवों का राज्यश्री से विहीन होना, फिर इंद्र का भगवान विष्णु के पास जाना, वहाँ उन्हें असुरों से मिलकर समुद्र मंथन का परामर्श देना और यह कहना कि समुद्र में से जो अमृत निकलेगा उसे मैं छल द्वारा देवताओं को पिला दूँगा, तब सब देवता अमर हो जाएँगे। अतः देवों दानवों का सागर मंथन में लग जाना, सागर मंथन में दैत्यों का पराजय। सिक्स।
मोहिनी का प्रकट होना, मलकासुर वध, समुद्र मंथन के प्राप्त अमृत को लेकर देवों और दैत्यों में युद्ध होना, तब विष्णु का मोहिनी रूप धारण कर अमृत बांटना और फिर समस्त अमृत देवों को दे देना और फिर पुनः देव दानव संग्राम होना तथा अमृतपान के कारण देवों की जय और दैत्यों की पराजय होना। विष्णु द्वारा मोहिनी रूप धारण की चर्चा सुनकर शिव का पार्वती के साथ विष्णु के पास आना और उनसे उस मोहिनी रूप का, रूप को धारण करने का निवेदन करना। तब विष्णु का मोहिनी रूप धारण करना तो उनको देखकर शिव का मोहित होकर उस मोहिनी के पीछे दौड़ना और फिर उनके वीर्यपात से महाबल का जन्म होना। उसके बाद भंडासुर और उसकी राज वंशावली और ललिता देवी की उत्पत्ति। भंडासुर की कहानी। सेवन। भंडासुर की उत्पत्ति। शंकर द्वारा भस्म किए गए राख से भंडासुर की उत्पत्ति। गणेशोपदिष्ट शतरुद्री जाप करने के कारण भगवान शंकर द्वारा उसे सात हज़ार वर्ष तक अखंड राज्य अखंड राज्य करने का वरदान देना। एट। ललिता प्रादुर्भाव। भंडासुर का शोणितपुर में साठ हज़ार वर्ष तक राज्य करना, अपने भ्रष्ट राज्य को पुनः प्राप्त करने हेतु इंद्रप्रस्थ में इंद्र का ललिता देवी की पूजा करना, भंडासुर द्वारा पूजा में विघ्न पहुंचाना।
नाइन। ललिता देवी की स्तुति। ब्रह्मा, विष्णु आदि देवताओं द्वारा ललिता शक्ति की स्तुति करना। टेन। मदन कामेश्वर प्रादुर्भाव। अलौकिक रूप सौंदर्य के अनुरूप वर हेतु विष्णु ब्रह्मा का विचार करना और तब करोड़ों कामदेवों के सौंदर्य को लेकर भगवान शंकर का प्रकट होना। इलेवन। महादेवी शंकर विवाहोत्सव वर्णन। ललिता देवी का शंकर के साथ विवाह और वैवाहिक महोत्सव में कामधेनु कल्पादि सदा समृद्धि देने वाले पदार्थों का उस नगर में वास होना। समस्त देवियों, समस्त देवों द्वारा अपने अपने अनुसार वैवाहिक उपहार प्रस्तुत करना और उनकी प्रसन्नतार्थ वहाँ देवों का विकास। ट्वेल्व। सेना सहित विजय यात्रा। देवी ललिता का भंडासुर के साथ युद्ध के लिए तत्पर होना, ललिता देवी के आयुध और अश्वारूढ़ शक्तियों का वर्णन। थर्टीन। दंडीनाथा श्यामल सेना यात्रा। दंडीनाथ की पैदल सेना के पदार्पण का वर्णन तथा दंडीनाथा के आयुधों और सैनिक शक्तियों का वर्णन। फोर्टीन। ललिता परमेश्वरी सेना जय यात्रा। महाराज्ञी ललिता का युद्ध के लिए प्रस्थान करना और उनकी सैन्य शक्तियों का वर्णन तथा ललिता के 25 नामों का वर्णन। 15 टू 16 श्री चक्रराजस्थ तथा ज्ञेयचक्र पर्वस्थ देवता नामों का प्रकाशन। किरीचक्र रथ में देवियों के नामों का वर्णन। ललिता और भंडासुर का युद्ध प्रारंभ वर्णन।
सेवनटीन भंडासुर अहंकार। भंडासुर द्वारा अपने नगर की सुरक्षा करना भंडासुर के भाई विषंग के, विषंग को मंत्री कुटिलाक्ष द्वारा युद्ध के लिए भेजना। 18 दुर्मद कुरुंड वध वर्णन। ललिता देवी की सेनापति संपत्करी के साथ भंडासुर के सेनापति और उसके भाई कुरंड का युद्ध और और उस युद्ध में दोनों का वध। 19 कंकरकादि पाँच सेनापति वध वर्णन। भंडासुर की कुटिलाक्ष के साथ युद्ध विषयक मंत्रणा करना और उसके परामर्श से कंकरकादि पाँच सेनापतियों को युद्ध के लिए भेजना। वहाँ राक्षस सेना द्वारा सर्पिनियों को पैदा करने वाला अस्त्र प्रहार करना और शक्ति सेना द्वारा नेवले पैदा करने वाला अस्त्र पैदा कर सर्पिनियों का संहार करना। ट्वेंटी। वलाहक आदि सात सेनापति वध वर्णन। भंडासुर भंडासुर द्वारा सात सेनापतियों को प्रकाश से चकाचौंध करने वाले सूर्य यंत्र के साथ युद्ध क्षेत्र भेजना तथा उनके द्वारा शक्ति सेना को तेज प्रकाश से व्याकुल कर देना। तब दंडीनाथा द्वारा अंधकार के रथ पर सवार होकर उनका वध करना। 21 विषंग पलायन वर्णन। विषंग पलायन वर्णन। युद्ध में त्रिलोक विजयी सेनापति के मरने से भंडासुर का चिंतित होना और फिर अपने बहादुर भाई विषंग को युद्ध क्षेत्र में भेजना और साथ में पंद्रह सेनापतियों और और 25 अक्षौहिणी सेना को भेजना तथा रात्रि के समय सोती हुई शक्ति सेना पर प्रहार करना। वहाँ घोर युद्ध होना तथा उस युद्ध में विषंग का युद्ध क्षेत्र से भागना। 22 भंडपुत्र वध। देवी ललितेश्वरी के आदेश से युद्ध शिविर की रक्षा के लिए शिविर के चारों ओर बहुत ऊँचा अग्नि प्राकार का निर्माण कराना और फिर युद्ध क्षेत्र में भंडासुर द्वारा भेजे गए भंडासुर के पुत्रों के साथ नौ वर्ष की ललिता कुमारी का युद्ध होना और इस युद्ध में कुमारी द्वारा भंडासुर के पुत्रों का दो दो सौ अक्षौहिणी सेना के साथ वध करना। 23 गणनाथ पराक्रम वर्णन। भंडासुर द्वारा विशुक्र को युद्ध क्षेत्र में भेजना और विशुक्र द्वारा मायावी युद्ध को प्रारंभ कर शक्ति सेना को आतंकित करना, तब ललितेश्वरी के मुख से गणनाथ का उत्पन्न होना और गणनाथ के युद्ध कौशल से भंड और विशुक्र का युद्ध क्षेत्र से पलायन करना। 24 विशुक्र विषंगवध वर्णन। भंडासुर के दो पुत्रों विषंग और विशुक्र का विशाल सेना के साथ युद्ध क्षेत्र में आना और उनका ललिता देवी के सेनापति दंडीनाथा और मंत्रीनाथा का किरीचक्र रथ और गेयचक्र रथ पर सवार होकर युद्ध करना और भंडासुर के दोनों भाइयों विशुक्र और विषंग का वध करना। 25 भंडासुर वध वर्णन।
भंडासुर का कुटिलाक्ष के साथ मंत्रणा करना और कुटिलाक्ष के साथ विशाल सेना लेकर ललिता देवी के साथ अनेकों प्रकार के आसुर अस्त्रों एवं असुरों को उत्पन्न कर युद्ध करना तथा ललिता देवी द्वारा सबका संहार करना। वहाँ भंडासुर द्वारा हिरण्यकशिपु, हिरण्याक्ष, रावण, कुंभकर्ण, मेघनाद, केशादि को उत्पन्न कर युद्ध करना तथा ललिता द्वारा नरसिंह, वाराह, राम, लक्ष्मण, कृष्ण आदि को उत्पन्न कर सबका संहार करना। अंत में ललितेश्वरी द्वारा भंडासुर वध। 26 मदन पुनर्भव वर्णन। शिव पार्वती विवाह की कथा, कार्तिकेय की जन्म कथा, तारकासुर वध वर्णन, इंद्रपुत्री देवसेना का कार्तिकेय के साथ विवाह वर्णन। 27 सप्तकक्ष्या मंतग कन्या उत्पत्ति वर्णन। श्री ललिता द्वारा भंडासुर को मार देने पर ब्रह्मा आदि देवताओं से प्रेरित विश्वकर्मा और मय दानव द्वारा हेमकूट आदि नवीन पर्वतों पर लवणादि और सात समुद्रों पर विचित्र गोपुर मुकुटद्वार शाल उद्यान आदि से युक्त ललिता देवी और मंत्रिणी के लिए सात कक्षों वाले नगर का निर्माण करना और फिर मतंग कन्या का प्रादुर्भाव होना। 28 श्रीनगर त्रिपुरा सप्तक सप्तकक्षापालक देवता प्रकाशन वर्णन। श्री ललिता के लिए दिव्य श्रीनगर का निर्माण। 29 पुष्पराग प्राकारादि मुक्ताकारत्न मुक्ताकारांत पुष्पराग प्राकारादि मुक्ताकारांत सप्तकक्षांतर कथन। रत्नमय गृह में रत्नमय गृह में ललिता देवी की रस रसायन सिद्ध आराधकों, सिद्धों, अप्सराओं और गोरक्षों के लिए बनाए गए श्रीनगर का वर्णन, रुद्रालोक के, रुद्रालोक का वर्णन। थर्टी। दिक्पालों द्वारा शिवलोक का अंतर, महारुद्र और दूसरे रुद्र के द्वारा श्री ललिता की आराधना। चंद्रशेखर के साथ साथ अन्य देवों द्वारा श्री ललिता की स्तुति, पूजा आदि का वर्णन। थर्टी वन। महापद्माटवी अर्घ्यस्थापन कथन। महाराज्ञी श्री ललिता देवी की अति शानदार प्रभु सत्ता का वर्णन। अनेकों मार्तंड, भैरव और शीत चंद्र आदि द्वारा श्री ललितेश्वरी की स्तुति, पूजा आदि का वर्णन। महापद्माटवी में शक्तियों का आगमन तथा उस श्रीनगर में अग्नि, चंद्रमा, ब्रह्मा, विष्णु और रुद्र की उपस्थिति वर्णन। थर्टी टू। चिंतामणि गृह के अंदर की कथा का वर्णन। चिंतामणि गृह का वर्णन, देवियों के आवासों का वर्णन, शक्तियों द्वारा देवी की स्तुति, सर्वज्ञ और सर्वशक्तिशाली श्री चक्र का वर्णन। थर्टी थ्री। गृहराज के अंदर का कथन। दिव्य गृहराज भवन में ललिता देवी की पूजा अर्चना, शिव और ललिता का अलौकिक सौंदर्य वर्णन। थर्टी फोर मंत्रराज साधन कथन। महादेवी ललिता के अप्रतिम और अलौकिक श्रृंगारिक श्रृंगारिक रूप सौंदर्य का वर्णन और उनकी पूजा का फल प्रभाव वर्णन।
थर्टी फाइव कांचीय कामाक्षी वर्णन। कांचीपुरम में महादेवी ललितेश्वरी कामाक्षी ललितेश्वरी का कामाक्षी के रूप में वर्णन तथा वहाँ पूजा करने का फल वर्णन तथा दशरथादि को वहाँ पूजन करने से फल प्राप्ति का वर्णन। थर्टी सिक्स कांचीपुर महात्म्य। कांचीपुरम में खेल खेल में गौरी द्वारा शिव जी की आँखों को हाथों से ढक देने पर समस्त संसार में अंधकार छा जाने से सांसारिक क्रियाओं के संचालन बंद होने के वर्णन, जिस पर शिव द्वारा गौरी की त्याग करना और गौरी का दुखित होना और बाद शिव और गौरी का एक हो जाने का वर्णन। कांचीपुरम में कंपा नदी में स्नान करने का फल फल कथन और वहाँ पर पूजा करने का फल वर्णन। थर्टी सेवन श्री विद्या यंत्र उपासना। श्री विद्या के ध्यान करने और पूजा आराधना करने से सभी प्रकार की मनोकामनाओं का पूर्ण हो जाना। थर्टी एट देवी पूजा में मुद्रा। कामाक्षी देवी का पूजा में हाथ की आकृतियों, मुद्राओं द्वारा पूजा करने का महत्व वर्णन। थर्टी नाइन श्री देवी पूजन दीक्षा कथन। सहस्राक्षर विद्या के साथ देवी की पूजा के लिए विधि विधान, शिक्षा अथवा पूजा के विषय, गुरु का महत्व और गुरु शिष्य संबंध वर्णन। नंबर फोर्टी देवी पूजा प्रकार वर्णन। कामाक्षी देवी की पूजा के लिए विधि विधान, सावधानियाँ।